Hello friends, welcome to Crystal Brains. Let's solve this question. Two workers A and B working together can complete a job in 5 days if A worked twice as efficiently as he actually did. दो वर्कर्स काम को पाँच दिनों में करते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ ए और बी मिलकर उसे पाँच दिनों में करते हैं। यदि ये अपनी वास्तविक इफिशियंसी के पाँच गुने इफिशियंसी से, सॉरी ट्वाइस इफिशियंसी से, दुगने इफिशियंसी से अगर काम करे और बी अपनी वास्तविक इफिशियंसी के वन थर्ड इफिशियंसी से अगर काम करता है तो then the work would have been completed in three days, तीन दिनों में काम समाप्त हो जाता है। तो A alone can complete the work in how many days, तो ए कितने दिनों में काम को कंप्लीट कर लेगा। तो ए को हम मान लेंगे एक्स दिनों में कंप्लीट करेगा। तो चूँकि ये वर्किंग आवर है और इनका रेशियो फाइव रेशियो एक्स है तो इनकी इफिशियंसी की रेशियो कितनी हो जाएगी, X ratio five. Now total work will be here five X. क्यों? क्योंकि टोटल वर्क क्या होता है, वर्किंग आवर इंटू एफिशिएंसी। ठीक है, अब कह रहा है कि ए अपनी इफिशियंसी के, सॉरी एक मिनट, यहाँ पे हम बी की इफिशियंसी फाइंड आउट करते हैं पहले। तो ए और बी की इफिशियंसी एक्स है, जिसमें ए की इफिशियंसी फाइव है, तो बी की इफिशियंसी एक्स माइनस फाइव हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद कहता है कि ए जो है दुगनी इफिशियंसी से काम करता है, बी वन थर्ड इफिशियंसी से काम करते हैं और काम तीन दिनों में समाप्त होता है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं, ए अगर दुगनी इफिशियंसी से अगर काम करेगा तो फाइव इफिशियंसी ए की है तो टेन इफिशियंसी हो जाएगा, और दुगनी इफिशियंसी से काम कितने दिनों तक किया है, तीन दिनों तक। उसी तरह से बी भी वन थर्ड इफिशियंसी से काम करता है और तीन दिनों तक इसने भी काम किया, और काम क्या होता है, कंप्लीट हो जाता है। तो दोनों मिलकर किसके बराबर हो जाएंगे, फाइव एक्स के बराबर, क्योंकि टोटल वर्क हमारे पास क्या है, फाइव एक्स है। तो यहाँ से ये हो जाएगा three three cancel and this will become five and thirty twenty five, so x is equal to twenty five by four. तो ये हमें क्या मिला, एक्स, एक्स मीन्स ए, ए कितने दिनों में काम करेगा, तो ए जो है ट्वेंटी फाइव बाई फोर डेज में काम को कंप्लीट कर देगा। So this will be the right answer. Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.